Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी मिठाई। ये है besan Milk Cake. अगर आपने besan ki barfi खाई है लेकिन इसका स्वाद उससे काफ़ी ज़्यादा अलग है। अगर आपने इसे एक बार खाया तो आप इसे बार-बार बनाएंगे। ये इतनी टेस्टी मिठाई तैयार होती है। तो बहुत सारे टिप्स वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसको बनाने के लिए मैंने क्या-क्या लिया है। besan Milk Cake बनाने से पहले हम यहाँ पर ट्रे को रेडी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने barfi वाली ट्रे ली है। अगर आपके पास इस तरह से barfi वाली ट्रे नहीं है तो आप किसी थाली के अंदर भी इस मिठाई को सेट कर सकते हैं। तो मैं इसे घी के साथ इस तरह से ग्रीस कर रही हूँ। मैं यहाँ पर इसे घी से ग्रीस कर रही हूँ, आप चाहें तो ऑयल से भी इसे ग्रीस कर सकते हैं। तो देखिए, हम सारी ट्रे को इस तरह से घी के साथ ग्रीस कर लेंगे। ट्रे को हम पहले से ही रेडी करके रखेंगे। अगर आपके पास बच्चों का कोई लंच बॉक्स है उसके अंदर भी आप मिठाई को सेट कर सकते हैं। आप उसको इसी तरह से घी से या ऑयल से ग्रीस कर लीजिए, बस आप उसके अंदर फिर मिठाई को सेट कर सकते हैं। तो देखिए, ट्रे हमने रेडी कर ली है। तो चलिए अब मिठाई बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर पैन को रख लिया है। अब हम इसके अंदर हाफ कप देसी घी डाल देंगे। इससे मिठाई का जो टेस्ट है बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। जैसे ही घी गर्म होता है हम इसके अंदर besan डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप besan लिया है। तो सभी चीज़ें मैं इसी कप से नाप कर ले रही हूँ। अगर आपके पास इस तरह से मेजरिंग कप नहीं है तो आप मीडियम साइज़ की कोई भी कटोरी ले सकते हैं, कप ले सकते हैं, उससे नाप कर आप सारी चीज़ें ले सकते हैं। अब हम besan को अच्छे से भूनेंगे। हमें इसका कलर बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, बस हमें इसे इतना भूनना है कि इसका कच्चापन चला जाए और इसका कलर भी ज़्यादा डार्क ना हो। तो इस तरह से हम लगातार चलाते हुए इसे भून लेंगे। मैंने गैस का फ्लेम बिल्कुल लो किया हुआ है, तो लो फ्लेम पे हम इस मिठाई को तैयार कर रहे हैं, क्योंकि गैस के फ्लेम को अगर थोड़ा भी तेज़ करेंगे तो besan का कलर बहुत जल्दी डार्क हो जाएगा। तो इसलिए मैंने गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो किया हुआ है। दोस्तों, ये इंस्टेंट बनने वाली मिठाई है। बहुत जल्दी ये besan Milk Cake तैयार हो जाता है और खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी है कि आप इसे बार-बार बनाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि besan का कलर थोड़ा सा लाइट हो गया है, लेकिन अभी हमें इसे थोड़ा सा और पकाना है। जब ये थोड़ा सा घी छोड़ना शुरू कर देगा, बस हम इसे तब तक पकाएंगे। तो देखिए, लगातार हम इसे इसी तरह से चलाते रहना है ताकि besan तले में बिल्कुल भी ना लगे, उससे मिठाई का जो टेस्ट है अच्छा नहीं आता है। तो आप इसे लगातार इसी तरह से चलाते रहिए, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिए। दोस्तों, पहले आपने देखा कि besan के अंदर बबल्स दिखाई दे रहे थे, लेकिन इस टाइम पे besan के अंदर बिल्कुल भी बबल्स दिखाई नहीं दे रहे हैं और besan भुन चुका है। हमें इसका कलर बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है क्योंकि besan ने घी छोड़ दिया है। तो अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर देंगे। तो मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है। अब हम यहाँ पर three fourth cup milk powder add करेंगे। तो milk Powder को आपको इकट्ठा नहीं डालना है, तो थोड़ा-थोड़ा milk Powder हम इसके अंदर ऐड करेंगे। तो इससे क्या होता है कि गुठलियाँ नहीं बनती हैं।
milk powder आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। तो देखिए हम थोड़ा-थोड़ा milk Powder इस तरह से besan के अंदर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और मैं देखिए इसे चम्मच से थोड़ा सा प्रेस करते हुए ही चला रही हूँ ताकि गुठलियाँ बिल्कुल ख़त्म हो जाएं। तो देखिए अब मैंने थोड़ा सा milk Powder और डाल दिया है, इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। दोस्तों milk Powder डालने से जो मिठाई का टेस्ट आता है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। मिठाई मुंह में जाते ही घुल जाएगी, ऐसी मिठाई तैयार होगी। तो देखिए जो बचा हुआ milk Powder था वो भी मैंने डाल दिया है। दोस्तों एक बात का ध्यान रखिए कि यहाँ पर गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद है। बंद फ्लेम पे मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। जैसे ही besan ने घी छोड़ दिया था हमने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया था। बंद फ्लेम पे ही हमें milk Powder को इसके अंदर मिक्स करना है। तो देखिए milk Powder को हमने besan के अंदर अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसे साइड में रख देते हैं और besan Milk Cake के लिए हम चाशनी तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक पैन को गैस पे रख लिया है। अब हम इसके अंदर एक कप चीनी डाल देंगे। इसी कप से नापकर हमने besan लिया था, तो इसमें अब हम हाफ कप पानी डाल देंगे। दोस्तों आप सारी चीज़ें नापने के लिए एक कप या कटोरी सेट कर सकते हैं, उसी से नाप कर आप सारी चीज़ें ले सकते हैं। इस मिठाई के लिए हमें इसकी एक तार वाली चाशनी तैयार करनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चीनी घुल चुकी है। हमें इसकी एक तार की चाशनी बनने तक इसे तैयार करना है। तो थोड़ी देर के लिए हम इसे और पकाएंगे ताकि इसकी एक तार वाली चाशनी तैयार हो जाए। तो देखिए मैं इसे पका रही हूँ और गैस का फ्लेम यहाँ पर मैंने लो कर दिया है क्योंकि चीनी घुल चुकी थी। तो अब हम इसे इस तरह से चलाते रहेंगे। मैंने इसे चेक किया लेकिन अभी चाशनी तैयार नहीं हुई है। तो जैसे ही चाशनी तैयार होगी फिर मैं आपको दिखाऊंगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है क्योंकि चाशनी काफ़ी गाढ़ी हो गई थी। तो अब हम उंगली और अंगूठे के बीच इस तरह से चाशनी को चिपका कर देखेंगे कि इसके अंदर एक तार बन रहा है या नहीं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि चाशनी में एक तार बन रहा है, इसका मतलब चाशनी तैयार हो गई है। गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया था, तो आप गैस के फ्लेम को बंद करके चेक कर सकते हैं, नहीं तो चाशनी काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी हो जाती। जो मिठाई के लिए हमने besan भून कर रखा है उसे मैंने गैस पे रख लिया है, लेकिन गैस के फ्लेम को ऑन नहीं किया है दोस्तों, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब हम इसके अंदर चाशनी को मिक्स करेंगे। चाशनी अभी गर्म ही है तो गर्म चाशनी ही हमें besan के अंदर अच्छे से मिक्स करनी है। तो चाशनी को मैं थोड़ा-थोड़ा करके डाल रही हूँ। तो दो बार में मैं चाशनी को इस तरह से मिक्स करूँगी ताकि इसके अंदर गुठलियाँ ना बने। तो आप सारी चाशनी को besan के अंदर इकट्ठा ना डालें, तो मैंने इस तरह से इसे दो बार डाला है ताकि इसके अंदर गुठलियाँ ना बने। तो अब हम चाशनी को और besan को अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद है, बंद फ्लेम पे ही हमें इसे मिक्स करना है। जो हमने चाशनी बनाई थी वो बिल्कुल तैयार हो गई थी, उसमें barfi बहुत आसानी से सेट हो जाएगी। तो मैं इसे बस मिक्स कर रही हूँ। गैस का फ्लेम बंद है, बिल्कुल बंद फ्लेम पे हमें इसे मिक्स करना है। अब थोड़ी देर में देखेंगे कि जब चाशनी इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो इस तरह से ये पैन छोड़ना शुरू कर देगी, क्योंकि ये थोड़ी सी ठंडी भी हो गई है, चाशनी इसके अंदर जमना स्टार्ट हो गई है। मैं इसे थोड़ा सा और मिक्स करूँगी और अब हम इसे चेक भी करेंगे कि जो हमने चाशनी तैयार की थी ये barfi जमने के लिए तैयार हुई है या नहीं। तो यहाँ पर मैंने प्लेट के अंदर थोड़ा सा घी इस तरह से लगा लिया है। अब ये जो मिक्स हमने besan का तैयार किया है इसमें से थोड़ा सा मिक्स हम इस तरह से प्लेट में रखेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसे चेक करेंगे कि इसकी बॉल बन रही है या नहीं। तो मैं इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ। अगर इसकी बॉल अच्छे से बन रही है तो इसका मतलब है कि चाशनी बिल्कुल सही थी जो हमने तैयार की थी। अगर आपको लगे कि मिक्स ठंडा होने के बाद भी उसकी बॉल नहीं बन रही है तो आप इसे थोड़ी सी देर के लिए, बिल्कुल एक से दो मिनट के लिए आप इसे लो फ्लेम पे पका लीजिए, तब barfi बिल्कुल बहुत आसानी से सेट हो जाएगी। तो देखिए अभी ये गर्म ही है, तभी ये थोड़ा सा हाथों के साथ चिपक रहा है, तो मैं इसे थोड़ा फिर से छोड़ देती हूँ ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। फिर हम इसकी बॉल बनाकर दोबारा देखेंगे। जो हमने प्लेट में besan का मिक्स लिया था उसे मैंने दो तीन मिनट के लिए छोड़ दिया था, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये ठंडा हो गया है और इसकी बॉल आप देख सकते हैं कितने अच्छे से बन रही है। तो इसका मतलब जो चाशनी हमने तैयार की थी वो बिल्कुल परफेक्ट थी। अगर आपको लगे कि आपका इस तरह से बॉल तैयार नहीं हो रहा है तो आप इसे एक से दो मिनट के लिए पका लीजिए बिल्कुल लो फ्लेम पे। बस आप इस तरह से फिर बॉल बनाकर चेक कर लीजिए कि इसकी बॉल बन रही है या नहीं। अगर इसकी बॉल अच्छे से बन रही है और besan बिल्कुल भी हाथों से नहीं चिपक रहा है तो इसका मतलब besan बिल्कुल तैयार है, चाशनी बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये जो besan का मिक्स है ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ है, अभी ये गर्म ही है, लेकिन ये पैन अच्छे से छोड़ रहा है। बस अब हम इसे ट्रे के अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे जिसके अंदर आपको इसको सेट करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने ट्रे पहले से रेडी करके रखी थी। अब सारे besan के मिक्स को हम ट्रे के अंदर डाल देंगे और इसे जमने के लिए छोड़ेंगे। तो देखिए मैं सारा मिक्स डाल रही हूँ और पैन को ये कितने अच्छे से छोड़ रहा है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल सही तैयार हुआ था। तो अब हम इसे इस तरह से थोड़ा सा सेट करेंगे। besan Milk Cake के पीसेस आपको जितने मोटे या पतले चाहिए आप उस हिसाब से इसे सेट कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से सेट कर दिया है, ऊपर से थोड़ा सा इस तरह से इसे प्लेन कर दिया है और थोड़ा सा टैप करेंगे तो ये अच्छे से प्लेन हो जाएगा। तो अब हम इसे थोड़ा सा गार्निश करेंगे। तो गार्निश करने के लिए यहाँ पर मैंने थोड़े से कटे हुए बादाम लिए हैं। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स के साथ इसे गार्निश कर सकते हैं, चाहे आप इसे बिल्कुल प्लेन भी रख सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो आप इसे वैसे डेकोरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने देखिए थोड़े से कटे हुए बादाम डाल दिए हैं। अब हम इन्हें थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएं। अब हम इसे सेट होने के लिए छोड़ देंगे। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं या फिर आप तीन से चार घंटे के लिए भी इसे सेट होने के लिए रख सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो आप इसे फ्रिज में भी रख के सेट कर सकते हैं।
मैं इसे तीन से चार घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पे सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। तो देखिए, मैंने इसे तीन से चार घंटे के लिए इस तरह से रख दिया था और ये besan Milk Cake जमकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे पीसेस में कट करेंगे। आपको जितने पीसेस बड़े या छोटे चाहिए आप उस हिसाब से इसे कट कर सकते हैं और आप देखेंगे कि इसके पीसेस कितने क्लीन निकलते हैं। दोस्तों, ये बहुत टेस्टी besan Milk Cake तैयार होता है। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी बनने वाली मिठाई है, तो आप इसे कभी भी बनाकर खा सकते हैं। तो देखिए, मैं इसे थोड़ा सा इस तरह से क्लीन पीसेस निकले इसलिए मैं थोड़ा सा इसे किनारे से इस तरह से कट कर रही हूँ ताकि इसके पीसेस जो हैं बिल्कुल साफ़ सुथरे निकलें। तो मैं जैसे ही कट कर रही हूँ आपको दिखाई दे रहा होगा कि कितनी आसानी से कट हो रहा है और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से जो ये besan Milk Cake है वो अच्छे से सेट हुआ था और कितना सॉफ्ट है। अगर हम इसे तोड़ते हैं तो आपको पता चल ही रहा होगा कि कितना आसानी से टूट रहा है। तो देखिए, मैं इसे थोड़ा साइड में कर देती हूँ और इसके पीसेस हम कट कर लेंगे। दोस्तों, सारे पीसेस हम कट कर लेते हैं, फिर मैं आपको एक पीस निकाल कर भी दिखाऊंगी कि कितनी आसानी से पीस इसके बाहर आते हैं। दोस्तों, besan Milk Cake के कुछ पीसेस मैंने कट कर लिए हैं और मैं आपको दिखा रही हूँ कि कितने क्लीन पीस निकले हैं। बहुत ही आसानी से बनने वाली मिठाई है, आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। जैसे ही आप इसे खाएंगे मुंह में जाते ही घुल जाएगी, इतनी टेस्टी मिठाई तैयार होती है। दोस्तों, आपने देखा कि इसे बनाना कितना आसान था और बहुत सारे टिप्स मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी किए ताकि मिठाई बहुत ही आसानी से बने। तो देखिए, बहुत ही बढ़िया मिठाई तैयार हुई है। अगर आप besan ki barfi का वीडियो देखना चाहते हैं उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। उसकी रेसिपी मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, तो आप वो वीडियो वहाँ से देख सकते हैं। तो सारे पीसेस मैंने कट कर लिए हैं और इन्हें प्लेट में इस तरह से लगा लिया है और आप देख सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया मिठाई हमारी तैयार हुई है। besan Milk Cake बनकर तैयार हुआ है। milk Powder से जो इसका टेस्ट आता है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैं आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ कि कितनी सॉफ्ट मिठाई हमारी तैयार हुई है। तो ट्राई ज़रूर कीजिए इस रेसिपी को। मैं ऐसी आसान रेसिपीज़ अपने चैनल पे अपलोड करती रहती हूँ, अगर आपने उन्हें नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए। आपको अगर ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पे न्यू है, पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसे ऑल पे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। उसी से मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे। तो मिलते हैं एक नई और आसान रेसिपी के साथ। Thanks for watching.